यहाँ से करीब दो इंच की दूरी पर ऊपर यहाँ पर जड़ों के पास इसमें पूरा लगभग लगभग सूखा है। यहाँ की जो मिट्टी है, इस मिट्टी में अभी काफ़ी नमी है, जिस वजह से ये पौधा अभी इतनी धूप में भी खड़ा है। और इसके भी जड़ों के पास हमने कोई ख़ास मिट्टी नहीं चढ़ाई है। ये जो मिट्टी की एक ये छोटा छोटी सी परत है, ये हल्की सी करीब आधा इंची, इसमें जो भी रस चूसक कीड़े आएंगे तो वो इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और इस पर हम दवा का स्प्रे करेंगे तो जिससे कीड़ों का काफ़ी कंट्रोल होगा। बीच बीच में हमने काफ़ी गेंदा लगाया है। किसान भाइयों नमस्कार, मैं farmer Rahul Patel Panchavati organic farm में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, ये मेरा आधा एकड़ का फार्म है और इसमें मैंने पपीता लगाया है। इससे पहले इस खेत में केला लगा हुआ था और हमने केले के अवशेष को इसी खेत में जुतवा दिया है। किसान भाइयों, ये खेत हमारा समतल नहीं था, जिस वजह से हमने इसको लेवलर करवाया और लॉकडाउन की वजह से लेजर लेवलर उपलब्ध नहीं हो पाया था, तो हमने इसको साधारण लेवलर से ही लेवलिंग करवाया है और खेत थोड़ा ऊंचा नीचा भी है। किसान भाइयों, हम पपीते की सिंचाई फ्लड इरिगेशन से करेंगे, हमने ड्रिप नहीं लगाया है। किसान भाइयों, आधा एकड़ के लिए हमने 20 ग्राम पपीते का सीड मंगाया था और नर्सरी हमने खुद तैयार किया था। नर्सरी ठीक से तैयार नहीं हो पाई थी, जिस वजह से पूरे खेत में पपीता नहीं लग पाया है। करीब 400 पौधे हमने लगाया है। कुछ पौधे इसमें काफ़ी छोटे भी थे और वो पौधे मर जा रहे हैं। और हमने 5-5 फीट की दूरी पर नाली बनाया है और ये नाली हमने टिलर की सहायता से बनाया था। और आप लोग देख सकते हैं, नाली बनाने के बाद हमने करीब 6 इंच की दूरी पर यहाँ पर पौधा लगाया है और पौधे को थोड़ी ऊंचाई पर भी लगाया है, जिससे पपीते में कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि पपीते में पानी का मैनेजमेंट ठीक से नहीं हुआ तो इसमें गलन वाली समस्या बहुत ज़्यादा आती है और बरसात में इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं लगना चाहिए। तो इसलिए हमने मेड़ पर ये पपीता लगाया है। papite ki nursery तैयार करने के लिए हमने जो मिट्टी तैयार किया था उसमें हमने 40% गोबर की खाद और 40% खेत की मिट्टी लिया था और उसमें हमने 20% सफ़ेद बालू मिलाया था। तो आप लोग देख सकते हैं कि जब हम इसका पपीते का प्लांटेशन कर रहे थे तो इसमें जो है बालू की मात्रा ज़्यादा हो गई थी, जिस वजह से बहुत ही सावधानी से इसका प्लांटेशन करना पड़ रहा था। और थोड़ा सा भी इसमें नमी कम हो या फिर सावधानी हटी तो इसकी जो थैले थे वो वहाँ से मिट्टी अलग हो जाती थी। और जो पौधे थोड़ा स्वस्थ थे और थोड़े बड़े हो गए थे तो उनमें जड़ों का विकास अच्छा हो गया था और इस वजह से उसके जो थाले थे, जो नीचे की मिट्टी थी वो बांध के रखे थे। लेकिन जिसमें जो है नमी की कमी है या जिसमें जड़ों का विकास अच्छा नहीं हुआ, पौधे छोटे हैं, वो उसकी मिट्टी बहुत आसानी से अलग हो जा रही है। तो इस तरीके से यदि आप लोग भी नर्सरी तैयार करते हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि इसमें बालू की मात्रा 10% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए।
और यदि इसमें आप पोरोसिटी बढ़ाने के लिए कोई और मीडिया मिला रहे हैं, जैसे कोई भूसा हो गया या और कोई राख हो गई, तो आप बालू की मात्रा को ना ही मिलाएं तो ज़्यादा सही रहेगा। क्योंकि किसान भाइयों, हमने जो गलती किया है उसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। पपीते में जो बालू हमने मिलाया था उस वजह से एक दिक्कत ये भी थी कि इसमें से जो पानी हम इसकी सिंचाई करते थे, पानी का वाष्पीकरण बहुत जल्दी हो जाता था और इस वजह से भी काफ़ी समस्या आती थी, बार-बार सिंचाई करनी पड़ती थी। और वैसे तो कई दिक्कतें थी जो हमने नर्सरी तैयार करने में कई गड़बड़ियाँ थी, इस वजह से हमारी नर्सरी अच्छे से तैयार नहीं हो पाई। लेकिन फिर भी जितनी नर्सरी तैयार हुई है उसका हमने प्लांटेशन कर दिया है और पौधे अब अच्छे से चल रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इसके बगल में हमने इसमें ह्यूमिक एसिड की भी ड्रेंचिंग भी किया है। और इस पौधे को देखें तो ये पौधा काफ़ी मजबूत हो गया है। ये जो पौधा है इसकी जड़ें नीचे से कितनी मोटी है, वैसे ऊंचाई उस हिसाब से ज़्यादा नहीं है, लेकिन पौधों की जड़ें जो हैं वो मोटी हैं और यहाँ पर हल्की दरारें भी हैं और दरारें होना ज़रूरी है। इसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो हमने सिंचाई किया है और सिंचाई का जो पानी है इस लेवल तक आया है और इसके बाद ये पौधा थोड़ा ऊंचा है और इसकी जो जड़ें हैं नीचे चार इंच से भी गहराई तक गई हैं और वहाँ से इसको पानी बराबर मिलता रहेगा। किसान भाइयों, आप लोगों को हम कुछ पौधे दिखाना चाहते हैं और आप लोग देख सकते हैं ये जो पौधा है ये भी स्वस्थ है और ये पौधा भी स्वस्थ है और ये पौधा भी स्वस्थ है। और इस साइड में कुछ पौधे हैं जो कुछ काफ़ी बड़े भी हैं और स्वस्थ भी हैं। तो किसान भाइयों, पहले हम आपको दिखाते हैं कुछ ऐसे पौधे जो काफ़ी छोटे थे जिसको हमने लगाया था। और आप लोग देख सकते हैं ये वाला पौधा काफ़ी छोटा पौधा है, लेकिन फिर भी इतनी गर्मी में अभी ये खड़ा है और पत्तियां इसकी थोड़ी-थोड़ी गर्मी की वजह से टेढ़ी हो रही हैं। और आप लोग देख सकते हैं कितना छोटा ये पौधा है। और इसी तरीके से हमने जितने भी पौधे कुछ छोटे थे बड़े थे, हमने सभी पौधों का प्लांटेशन कर दिया था और काफ़ी पौधे इसमें से सूख भी गए हैं। और जैसे कि ये पौधा है, यहाँ से भी ये पौधा सूख गया है और ये भी पौधा काफ़ी छोटा है। और ये पौधा देखिए, ये कुछ स्वस्थ दिख रहा है। और इसी तरीके से कुछ पौधों को और दिखाएंगे। किसान भाइयों, ये देखिए, ये एक पौधा है और इसकी हाइट करीब करीब दस इंच के आसपास होगी और इसका ग्रोथ काफ़ी अच्छा हो गया है। और हम आपको दिखाना चाहते हैं और इस नाली से जो हमने सिंचाई किया था और इस नाले से जो सिंचाई किया था उससे यहाँ तक पूरा भी हरापन है और सिंचाई किए हुए तीन या तीन चार दिन हो चुका है। और यहाँ से करीब दो इंच की दूरी पर ऊपर यहाँ पर जड़ों के पास इसमें पूरा लगभग लगभग सूखा है। और आप लोग देख सकते हैं इसकी जड़ें काफ़ी मजबूत हैं, मोटी हो गई हैं, लंबाई के हिसाब से जड़ें इसकी स्वस्थ हैं। इन पौधों का प्लांटेशन हमने एक अप्रैल से लेकर के पाँच अप्रैल के बीच में किया है और आज की तारीख है सत्रह अप्रैल 2020। तो किसान भाइयों, ये पौधा जो हमने लगाया है ये करीब करीब पंद्रह दिन का हो चुका है और इसमें अभी तक हमने कोई खाद नहीं दिया है और ज़मीन की तैयारी करते समय भी हमने इसमें कोई खाद नहीं दिया था। इसमें जो भी खाद था वो इसमें जो केले का अवशेष था उसी की वजह से सब था और हमने इसमें कोई भी खाद नहीं दिया था। और इसकी एक ड्रेंचिंग किया है जिसमें आप लोग देख सकते हैं यहाँ बगल में मिट्टी हल्की काली काली है। इसमें हमने हमने 100 ग्राम ह्यूमिक एसिड और 200 ग्राम हमने इसमें गुड़ लिया था, 50 ग्राम हमने बाविस्टीन लिया था और एक पाउच हमने स्ट्रेप्टोसाइक्लिन का मिलाया था। और उसी हिसाब से हमने 100 लीटर पानी को 400 पौधों में डाला है। 250 एम एल पानी हर एक पौधे के पास हमने ड्रेंचिंग किया है। और आप लोग देख सकते हैं जड़ों के पास की जो मिट्टी है ये सूखी है, लेकिन यहाँ से दो इंच ढाई इंच के नीचे की जो मिट्टी है ये नमी इसमें काफ़ी बनी हुई है। तो आप लोग देख सकते हैं जिसमें जड़ों के नीचे से जहाँ पर किसान भाई उसमें आप देख सकते हैं तने के नीचे जो मिट्टी है अंदर इसमें नमी बनी हुई है, जिससे पौधा पूरा हरा भरा बना है और ऊपर मिट्टी इसमें सूखी हुई है, जिस वजह से इसमें फंगस की कोई समस्या नहीं आएगी, जड़गलन की कोई समस्या नहीं आएगी। किसान भाइयों, एक बात हम आपको और बता देना चाहते हैं, हमने जब पपीते के पौधे का प्लांटेशन किया था तो पॉलीथीन में जब हमने नर्सरी तैयार किया था तो आप लोग देख सकते हैं ये वाला जो पौधा है ये उसी गहराई में था, इसमें अलग से कोई भी मिट्टी हमने नहीं चढ़ाई है। ये जो मिट्टी है ये थैले वाली ही मिट्टी है, ये भी हल्की सी बहुत करीब करीब आधा सेंटीमीटर के आसपास इसमें मिट्टी चारों तरफ से चढ़ाई गई है। और इसके नीचे जो ये मिट्टी है ये इसके थैले वाली ही मिट्टी है और बगल में ड्रेंचिंग के लिए हमने ये हल्का सा थाला बना दिया था। और आप लोग देख सकते हैं सिंचाई किए हुए चार दिन के आसपास हो गया है और इसमें कुछ अब नमी कम हो रही है, लेकिन फिर भी जड़ों के नीचे इसमें अभी नमी है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ की जो मिट्टी है इस मिट्टी में अभी काफ़ी नमी है, जिस वजह से ये पौधा अभी इतनी धूप में भी खड़ा है। और ऊपर का जो इसकी जड़ें हैं, जड़ों के पास का जो क्षेत्र है वो सूखा है, जिस वजह से पौधे में फंगस या डंपिंग ऑफ होने की कोई समस्या नहीं आ रही है। और कुछ पौधे हैं जो सूख रहे हैं, वो काफ़ी छोटे थे और थोड़े छोटे होने की वजह से ये सूरज की रोशनी या, या धूप को अच्छे से सहन नहीं कर पा रहे हैं। और आप लोग देख सकते हैं कि ये भी पौधा है और इसके भी जड़ों के पास हमने कोई ख़ास मिट्टी नहीं चढ़ाई है। ये जो मिट्टी की एक ये छोटा छोटी सी परत है, ये हल्की सी करीब आधा इंची वैसे मिट्टी थी, बाकी ये सारी मिट्टी उसी थैले की ही मिट्टी है। तो जिस वजह से ये पौधे के जो जड़ें हैं वही इसमें नमी के कांटेक्ट में आते हैं और यदि जड़ों के पास नमी रहेगी तो वहाँ पर फंगस की कोई समस्या नहीं है। लेकिन यदि जड़ों के पास हम एक्स्ट्रा मिट्टी लगाते हैं और उस मिट्टी में नमी रहती है तो उस नमी की वजह से जड़ों के पास में फंगस होगा और उसमें गलन का रोग आएगा, डंपिंग ऑफ आएगा। तो इस वजह से ये पौधे के ऊपर हम मिट्टी नहीं चढ़ाते हैं। तो ये सावधानी हमें रखनी चाहिए। और आप लोग देख सकते हैं बीच बीच में हमने गेंदे का पेड़ लगाया है और ये दो टाइप के हैं, इसमें कुछ फूल खिले भी हैं। इसमें जो भी रस चूसक कीड़े आएंगे तो वो इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे और इस पर हम दवा का स्प्रे करेंगे तो जिससे कीड़ों का काफ़ी कंट्रोल होगा। बीच बीच में हमने काफ़ी गेंदा लगाया है और इसमें हमने अदरक की भी इंटरक्रॉपिंग लिया है और इसमें जर्मिनेशन हो जाने के बाद उसकी भी वीडियो हम डालेंगे। इसमें हमने हल्दी, अदरक ये दोनों लगाया है। और किसान भाइयों, पौधे तो हमारे पास पूरे नहीं थे, इस वजह से हमने आगे की तरफ इसमें कुछ सब्जियां भी लगा दिया था और अनुमान यही था कि आधे खेत में ही होगा, लेकिन पौधे कुछ और बढ़े तो उस वजह से सब्जियों के बीच में भी कुछ पौधे पहुंच गए। जैसे आप लोग देख सकते हैं ये पौधा भी स्वस्थ ही है और ये पौधा कितना छोटा है, लेकिन इसमें कई शाखाएं निकल रही हैं और इसमें से कुछ बाद में हटा देंगे, एक शाखा ले जाएंगे ऊपर। ये पौधा भी काफ़ी छोटा है। तो इस तरीके से पौधे छोटे भी हैं, बड़े भी हैं और देख सकते हैं ये पौधा भी छोटा है लेकिन अभी ठीक-ठाक चल रहा है। और किसान भाइयों, बीच-बीच में हमने देखी बाजरा भी लगा दिया है और ये बोड़ा है, लोबिया जिसे कहते हैं। इसमें हमने सरपुतिया, नेनुआ, खीरा आदि इन सब की भी बुआई किया है। और हमारे जो पौधे हैं यहाँ तक आए हैं और किसी-किसी लाइनों में कुछ पौधे इधर आगे भी आए हैं।
तो औसत इसमें करीब करीब साढ़े तीन सौ पौधे बचने की उम्मीद है। वैसे तो चार सौ के आसपास पौधे लगे थे, लेकिन कुछ दस बीस पचास पौधे तो मरेंगे ही। ये भी मर गया है। इसमें जो डंपिंग ऑफ वाली समस्या आई है, क्योंकि पौधा बहुत ही पतला था और तेज़ धूप की वजह से और पानी की वजह से कुछ जड़ गलन वाली समस्या इस पौधे में आई है। तो इस तरीके से जो पौधे बहुत ही कमज़ोर थे उसमें समस्या आ जाती है, क्योंकि हम इसमें फ्लड इरिगेशन कर रहे हैं और ड्रिप होता तो भी कुछ पौधे तो मरते ही हैं। और देख सकते हैं ये वाला पौधा भी पूरी तरीके से स्वस्थ है और ग्रोथ इसका अच्छा हो रहा है। किसान भाइयों, शुरुआती अवस्था में यदि हमने इसमें यूरिया और पानी की मात्रा को बढ़ा दिया तो पौधे की लंबाई ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अभी हमें पौधे की लंबाई नहीं बढ़ाना है, अभी हमें पौधे की मोटाई पर ध्यान देना है। तो इसमें हमें फास्फेटिक उर्वरकों का प्रयोग ज़्यादा करना है, जिससे पौधे की लंबाई ज़्यादा ना बढ़े और एक औसत से बढ़े, क्योंकि बाद में समस्या ये आएगी कि पौधा यदि लंबा हो गया तो फलों का वज़न ज़्यादा होने की वजह से बाद में गिरने की समस्या आएगी। लेकिन यदि पौधा शुरुआत से ही मोटाई में है, जड़ें मजबूत हैं, तो ये समस्या नहीं आएगी। किसान भाइयों, पपीते की खेती से संबंधित ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें। आज की वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ जल्द ही आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।